अस्सलाम वालेकुम, so welcome to AM Raad. दोस्तों, बात आज हम करने जा रहे हैं दो अहम टॉपिक्स पर। पहला बात करेंगे कि हमने रिसेंटली आपको ये खबर दी थी कि पाकिस्तान को बहुत जल्द एक न्यू J-10C aircraft का बैच मिलने जा रहा है, तो उसकी कुछ विजुअल कंफर्मेशन आई है। चाइना में एक ऐसे J-10C aircraft को देखा गया है जिसके बारे में ये क्लेम किया जा रहा है कि ये Pakistan Air force को प्रोवाइड किए जाएंगे। और दूसरा बात करेंगे कि रिसेंटली पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान आर्टिलरी एमुनिशन को लेकर डील हुई है, इसकी कुछ नई Details आई हैं, मतलब इसमें कितनी क्वांटिटी में पाकिस्तान किस किस्म के शेल्स और मिसाइल सिस्टम्स बांग्लादेश को प्रोवाइड करेगा। इन तमाम चीज़ों पर एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले पहले टॉपिक की तरफ आ जाएं तो चाइना में एक नए J-10C aircraft को देखा गया है जिसने दो P L fifteen long range B V R missiles carry किए हुए हैं। और सबसे ज़्यादा हैरानकुन बात यह है कि इस J-10C aircraft का बैच नंबर वही है जो कि पाकिस्तान को प्रोवाइड किए जाने वाले J-10C aircraft के बैच नंबर्स थे, यानी कि सेवन। दोस्तों, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस में और दो हज़ार बाईस के शुरू में जब Pakistan Air force को जो J-10C aircraft provide किए जाने थे उनकी तस्वीर निकल कर सामने आई थी, उन्हें हमने अपने Twitter पर भी रिपोर्ट किया था तब, और इवन उस पर यूट्यूब पर भी हमने वीडियो बनाई थी। तो मैं कोशिश करूँगा कि अगर वो पुरानी वीडियो मिलती है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। तो पाकिस्तान को जो J-10C aircraft China ने बना के दिए थे उनका बैच नंबर था सेवन, और ये जो न्यू एयरक्राफ्ट है इसका भी सेम बैच नंबर है। इसका एग्जैक्ट जो नंबर है दिखाया गया वो सेवन टू वन है, यानी कि ये बैच नंबर सात का इक्कीसवां एयरक्राफ्ट है। और अभी तक यही चीज़ कंफर्म है कि पाकिस्तान को पहले तीन बैचेस मिले हैं J-10C aircraft के, और टोटल बीस एयरक्राफ्ट हैं जो Pakistan Air force को प्रोवाइड किए हैं चाइना ने। तो ये चौथे बैच का एयरक्राफ्ट हो सकता है जिसको लेकर हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के आपको दी थी कि पाकिस्तान को चौथा बैच बहुत जल्द प्रोवाइड किया जाएगा। अब यह क्वेश्चन पैदा होता है कि तीसरा बैच कब प्रो पाकिस्तान को प्रोवाइड किया गया, तो तीसरा बैच जनवरी दो हज़ार चौबीस में प्रोवाइड किया गया था, जब Pakistan Air force ने एक ग्रैंड इंडक्शन सेरेमनी मुनक़्क़िद की थी और उसमें Pakistani आर्मी चीफ और Pakistan Air force चीफ ने शिरकत की थी। दोस्तों, यहाँ सबसे ज़्यादा अहम चीज़ ये है कि इस J-10C aircraft ने दो पी एल फिफ्टीन मिसाइल को कैरी किया हुआ है, जो इस चीज़ की तरफ इंडिकेशन है कि इसने अपने नॉर्मल फ्लाइट टेस्ट पास कर लिए हैं और जो फ्लाइट टेस्टिंग पास होने के बाद वेपन इंटीग्रेशन का मरहला है वो इस वक्त चल रहा है। और वेपन इंटीग्रेशन होने के बाद ये एयरक्राफ्ट पेंट किए जाएंगे, इनको बाकायदा कैमोफ्लेज दिया जाएगा और ये Pakistan Air force के हवाले किए जाएंगे। लेकिन इसमें अभी कुछ माह का अरसा लग सकता है, हो सकता है हमें अगले एक से दो माह के अंदर ये Pakistan Air force में इंडक्टेड नजर आएँ। उसके अलावा कुछ और डिफरेंसेस की बात कर लें तो Pakistani और Chinese J-10C aircraft में कुछ डिफरेंस है। सबसे पहले तो आप स्पाइन के ऊपर एंटीनाज को देखें तो Chinese J-10C aircraft पर I think दो या तीन एंटीनाज होते हैं, जबकि Pakistani J-10C aircraft पर एक तो एंटीनाज की तादाद में फ़र्क है, दूसरा उनकी शेप में भी थोड़ा सा फ़र्क है। इसके साथ साथ इवन लैंडिंग गियर में थोड़ा सा फ़र्क है, वो आपको साइड से देखने को पता नहीं चलेगा, वो आपको साइड से देख के पता नहीं चलेगा बल्कि सामने से देखने पर पता चलेगा। इसके साथ साथ जो इंडिकेटिंग लाइट्स होती हैं उसमें भी फ़र्क है। ये Pakistani J-10C और Chinese J-10C की आप लाइट्स को देखें तो इनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस है, इससे आपको ये चीज़ पता लगती है। और जो इंडिया का एक नैरेटिव है इस बारे में कि पाकिस्तान को कोई इन्फीरियर या निकम्मे J-10C दिए गए हैं, वो भी ख़त्म होता है। वो इस तरह कि पाकिस्तान ने इन J-10C aircraft में अपनी ज़रूरियात के मुताबिक चेंजेस करवाई हैं। ये कोई एक्सपोर्ट वर्जन नहीं है, बल्कि ये इसे कस्टमाइज्ड वर्जन कहा जाता है कि चाइना ने एक चीज़ पाकिस्तान को देनी थी तो चाइना ने पाकिस्तान से ये कहा कि आप अपनी मर्ज़ी की डिमांड्स हमें बताएं कि उसमें क्या क्या चेंजेस करनी है। तो ये Pakistani डिमांड्स के मुताबिक ये चेंजेस J-10C aircraft में की गई। तो इसे कस्टमाइज्ड वेरिएंट कहा जाता है, ना कि एक्सपोर्ट वेरिएंट या एक इन्फीरियर वेरिएंट। तो इस चीज़ के हवाले से कंसेप्ट क्लियर करना ज़रूरी थे। इनिशियली दोस्तों अभी तक यही प्लान है कि पाकिस्तान छत्तीस J-10C aircraft लेगा, लेकिन फ्यूचर में इनकी तादाद सत्तर से ज़्यादा हो सकती है, या हो सकता है पाकिस्तान छत्तीस J-10C aircraft लेने के बाद फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट को अपनी एयरफोर्स में इंडक्ट करे। अब दोस्तों आ जाते हैं हम अपने दूसरे टॉपिक की तरफ। रिसेंटली दोस्तों हम ये चीज़ देख चुके हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान एक मैसिव मिलिट्री पैक्ट साइन हुआ है, जिसके तहत बांग्लादेश पाकिस्तान से आर्टिलरी एमुनिशन वगैरह खरीदेगा। जो आर्टिलरी के तोप के गोले होते हैं ये बांग्लादेश खरीदेगा, क्योंकि बांग्लादेश के पास जो आर्टिलरी सिस्टम्स हैं टाइप 59, टाइप 54, PL 96, ये वही आर्टिलरी सिस्टम है जो पाकिस्तान भी यूज़ करता है। लेकिन अब इसके बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन भी मंजर आम पर आई है। एक Pakistani ओपन सोर्स इंटेलिजेंस प्रेडेटो, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा मोतबर सोर्स समझे जाते हैं, उन्होंने इसकी मज़ीद Details बताई हैं कि बांग्लादेश पाकिस्तान से चालीस हज़ार आर्टिलरी शेल्स खरीदेगा, दो हज़ार टैंक राउंड्स खरीदेगा जो कि टैंक्स में गोले इस्तेमाल होते हैं। उसके अलावा दो हज़ार नौ सौ एंटी टैंक रॉकेट्स या एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स खरीदेगा, या हम बख्तर शिकन मिसाइल को कंसिडर कर सकते हैं। ये वायर गाइडेड मिसाइल पाकिस्तान तैयार करता है और ये दूसरी कंट्रीज़ में भी इससे पहले देखा गया था। ये चाइनीज़ एच एट मिसाइल का Pakistani वेरिएंट है। उसके अलावा चालीस टन आर डी एक्स मटीरियल भी बांग्लादेश खरीद रहा है, जो कि बांग्लादेशी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री इस्तेमाल करेगी अपने मुल्क में आर्टिलरी शेल्स और टैंक राउंड्स को बनाने के लिए। ये आर डी एक्स बुनियादी तौर पर एक एक्सप्लोसिव मटीरियल होता है जो कि इन गोलों को बनाने के लिए यूज़ होता है, शेल चार्ज को बनाने के लिए भी ये इस्तेमाल होता है। तो पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री या पाकिस्तान इनडायरेक्टली बांग्लादेश ऑर्डिनेंस फैक्ट्री को भी मदद कर रहा है ताकि वो खुद से बेहतर शेल्स बना सकें अपनी आर्टिलरी के लिए, और उन्हें बाकायदा आप समझ लें एक ToT टाइप ये चीज़ होगी, पाकिस्तान बाकायदा टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा। उसके साथ साथ ये जो आर्टिलरी शेल्स पाकिस्तान प्रोवाइड कर रहा है ये हाई इंटेंसिटी या high explosive long range artillery shells होंगे। इनकी रेंज कितनी होगी इसके बारे में भी तो अभी कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक कि ये लॉन्गर रेंज या गाइडेड आर्टिलरी शेल्स होंगे। हो सकता है ये laser guided artillery shells Pakistan provide करे बांग्लादेश को, क्योंकि पाकिस्तान ने रिसेंटली एक laser guided artillery shell launch किया था 155 fifty mm कैलिबर का, जिसका नाम तैमूर था। दोस्तों, इससे पहले जो खबरें आ रही थी कि जिसमें सिर्फ यही बताया जा रहा था कि आर्टिलरी शेल्स खरीदे जाएंगे, तो अब हमें पता लग रहा है कि ये जो डिफेंस पैक्ट है ये सिर्फ आर्टिलरी शेल्स तक नहीं बल्कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स, उसके साथ साथ जो दूसरे मुख्तलिफ किस्म का एमुनिशन होता है वो पाकिस्तान बांग्लादेश को बहुत बड़े कैनवस पर प्रोवाइड करेगा। और इसी को लेकर हमने ये भी प्रेडिक्शन की थी कि बांग्लादेश फ्यूचर में पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज फतेह रॉकेट सिस्टम्स की तरफ भी जा सकता है। अब उस नैरेटिव में आपको ज़्यादा वजन महसूस होगा कि बांग्लादेश क्यों Pakistani रॉकेट सिस्टम्स की तरफ जा सकता है, क्योंकि ना सिर्फ पाकिस्तान बांग्लादेश को ये रॉकेट सिस्टम्स प्रोवाइड कर सकता है बल्कि उसके साथ साथ पाकिस्तान ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत बांग्लादेश को इनेबल कर सकता है इस तरह के रॉकेट सिस्टम मुल्क में बनाने के लिए। ये पूरी डील है क्या और इस डील के पस मंज़र में क्या क्या चीज़ें हैं जिनको आपके लिए समझना ज़रूरी है, इस पर हमने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखी। वैसे, वैसे नॉर्मली जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं उन्होंने वो वीडियो देख ली होगी। सो उम्मीद करता हूँ चीज़ें क्लियर रही होंगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।